ये फाइव स्टार डेढ़ टन का एआई मोड वाला six in one AC install करना है हमको इस दीवार पर, ठीक है। सामने में ये वाला दीवार पर लगेगा और इसका जो जस्ट अपोजिट में पाइप कहाँ पर निकलेगा वो दिखा देते हैं। अब ये देखिए, ये सीढ़ी वाला साइड है और इसका अपोजिट में पाइप जो है यहाँ से निकलेगा और यहाँ से फिर इस दीवार को छेद करते हुए उस तरफ चल जाएगा छत पर। छत पर आउटडोर यूनिट रखा जाएगा। वैसे यहाँ पर दो एसी लगेगा तो दोनों एसी जो यहीं रखा हुआ है दोनों सेम मॉडल है, ठीक है। एक एसी का तो दिखा दिया कहाँ लगेगा, दूसरा एसी देख लीजिए इस रूम में लगेगा, वो स्टेबलाइजर के बगल में। और इस दीवार को छेद करते हुए थोड़ा एक्स्ट्रा पाइप लगेगा इसमें और फिर उसके बाद उस दीवार को और सामने में जो है आउटडोर यूनिट टंग जाएगा इस ग्रिल के उस तरफ सामने से। पहला हॉल जो कंप्लीट हो गया और प्लेट जो है ठोक चुके हैं, तो अब बस यूनिट को रखना है इस पर। चलिए भैया, इस एसी के इंडोर यूनिट का काम जो है कंप्लीट हुआ और परफेक्ट तरीके से एक लेवल में लगा है, ठीक है। चारों बगल से देख लीजिए एकदम मस्त। यहाँ इधर से पाइप निकला और यहाँ हॉल करके उधर निकल गया, ठीक है। पहले भी ये बात बोले थे, पीछे से जो पाइप निकला है यहाँ से, ये देखिए। अब बस इनको मोड़ करके सीधा ऊपर कर देना है, ठीक है।
बिरनी छोट चीज होइ छै।
अब हम कर रहे हैं इस एसी के इंस्टॉलेशन का लास्ट मोस्ट इंपोर्टेंट काम, यानी इनके अंदर वैक्यूम कर रहे हैं और ये करना बहुत ही जरूरी है एसी इंस्टॉलेशन के बाद, ठीक है। गैस खोलने से पहले ये जरूरी है। अब हम दूसरे एसी के इंस्टॉलेशन का काम कर रहे हैं तो हमको दो जगह छेद करना था जैसा कि हम दिखाए थे। तो अभी लाइट तो भागा हुआ है हवा चलने के कारण, तो जानते हैं क्या चला रखे हैं, ये देखिए, ये कस्टमर के पास होंडा है, उन्हीं को चला रखे हैं और इन्हीं के मदद से जो हम ड्रिल मशीन चला पा रहे हैं लाइट भागने के बावजूद, देख रहे हैं। जैसा कि हम बोले थे कि सामने से आउटडोर यूनिट लगेगा इस ग्रिल के उस पार, तो अभी देखिए सामने से यहाँ पर आउटडोर यूनिट के लिए स्टैंड लगा रहे हैं और इस भाई साहब का नाम है प्रेम, ये हमारे सपोर्ट के लिए आए हैं क्योंकि मेरा तबीयत जो है गड़बड़ा गया है, थोड़ा सा जो है बुखार और पेट में दर्द हो रहा है, इस वजह से भाई साहब को हम बुलाए हैं अपने सपोर्ट के लिए, अपने हेल्प के लिए, जो थोड़ा बहुत काम बचा था, क्योंकि दो छेद जो ऑलरेडी हम मार चुके हैं, इंडोर यूनिट टांग चुके हैं, भाई साहब को बस आउटडोर यूनिट लगाना है और पाइपिंग करना है। ये पहला एसी है, इसके इंस्टॉलेशन का काम तो हम कब का कंप्लीट कर लिए थे, तो अब लाइट आया है अभी, तो इसको चला करके हम इन लोगों को दिखा देते हैं, ठीक है। तो ये ऑन कर दिए, तब तक ये लोग हवा खाएंगे, तब तक वो दूसरा एसी जो इंस्टॉल हो रहा है। फाइनली अब लास्ट टाइम इनका आउटडोर यूनिट देखिए, आउटडोर यूनिट भी चल चुका है एकदम। अब अंदर जो हवा एकदम फर्स्ट क्लास आ रहा होगा ठंडा ठंडा। और पीछे से यहाँ से इनका पाइपिंग देखिए, देख रहे हैं, यहाँ भी एक सेडल मार दी है, बाकी ये पानी वाला पाइप नीचे कर देंगे छेद करके, जीना के नीचे छेद करेंगे साइड से।
काम करते करते भाई थोड़ा सा तबीयत बिगड़ गया, बुखार अलग है, पेट में अलग दर्द हो रहा है। तो अभी मार्केट गए थे थोड़ा सा मेडिकल पर दवाई लेने के लिए, दवाई खा चुके हैं। फिर से जा रहे हैं कस्टमर के यहाँ, एक लड़का आया हुआ है थोड़ा सा हेल्प के लिए, वो कर रहा है। हाँ, बड़ी दुर्लभ समय चल रहा है भाईजान।
अब देखिए स्टैंड ठोक करके पाइपिंग भी ये आर पार निकाल चुका है प्रेम बाबू, अब अंदर कुछ चीज़ कर रहा होगा। फाइनली आउटडोर यूनिट भी स्टैंड पर चढ़ चुका और ये थोड़ा मुश्किल था लेकिन हो गया। भैया देखिए मेरे तरफ देख रहे हैं, इन्हीं का एसी इंस्टॉल हो रहा है। और ये भैया जो हमको पहले से जानते थे, चाहे कुछ भी हो जाए एसी इंस्टॉलेशन के बाद गैस खोलने से पहले वैक्यूम तो करना ही है, हर एसी का करना है अच्छे कूलिंग के लिए, ठीक है। तो अभी हम वैक्यूम पर लगा दिए हैं, इसको लगभग पंद्रह मिनट करेंगे क्योंकि थोड़ा इसमें पाइपिंग का स्पेस बढ़ा है। फाइनली ये दूसरे एसी का भी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हुआ। तो ये आधा काम मेरे संरक्षण में हुआ है, तो हम बेहतरीन तरीके से करवाने का प्रयास किए और पाइपिंग जो एकदम बढ़िया तरीका से दीवार से चिपकाते हुए इस तरफ निकाल दिए हैं। और ये पानी वाला पाइप जो लगा है इसमें सीपीवीसी वाला लगा है, तो एल्बो एल्बो मार के बढ़िया तरीका से दीवार से चिपका के इस तरफ निकाल दिए, पानी अपना आराम से निकलता रहेगा। अब इनको चला करके दिखा रहे हैं क्योंकि इंस्टॉलेशन तो कंप्लीट हुआ लेकिन चलाएंगे नहीं तो ये भी अधूरा ही रह जाएगा, तो डेमो देना भी जरूरी होता है। अब इनको हम चला करके सब कुछ समझा देते हैं फंक्शन, उसके बाद काम कम।